चौटाला जी को जेल भेजा गया है। अब बात आपकी करते हैं और जिस तरह से हमारी बात होती है, हल्के के लोगों से बात हुई तो आपका कहना है कि लोगों का सहयोग मिलता है, लेकिन कुछ लोगों की शिकायत रहती है कि आप मिल नहीं पाते हैं, लोगों के साथ मिलजुल वाली बात जो होनी चाहिए थी एक जनप्रतिनिधि की हैसियत से वो थोड़ी कम है।
ऐसा है जी, सही बात तो ये है, मैं और मेरे दो बच्चे, एक बच्चे का हेडक्वार्टर मेरा पुन्हाना है जो हेडक्वार्टर है हमारा हल्के का, एक बच्चा मेरा पिनंगवा में रहता है, यानी दोनों जो है हल्के में रहते हैं।
जी। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और मैं सुबह शाम आता हूँ, जब पुन्हाना आता हूँ सुबह आता हूँ तो शाम को पिनंगवा जाता हूँ।
हम्म। हम्म।
पिनंगवा अगर सुबह जाता हूँ तो शाम को यहाँ हल्के में घूमकर प्रशासन के पास लोगों की समस्याओं को निपटारा करने के बाद फिर मैं पुन्हाना आता हूँ।
जी।
मेरे ख्याल से तीन सौ पैंसठ दिन में अगर सही मायने में कोई असेंबली मेंबर अगर वो हल्के में गैर हाजिर रहता है तो मैं तो इसमें कोई ज्यादा इसे उचित बात नहीं मानता, क्योंकि मैं तो यहाँ ज्यादातर जो है सिर्फ डेली अगर कोई असेंबली मेंबर अगर लोगों के संपर्क में लोगों का अगर रूबरू रहता है तो वो मेरे ख्याल से मोहम्मद इलियास है।
जी। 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 हम्म।
है जी,
इलियास साहब, जिस तरह से देखे जाए mewat के बारे में मैं जितना जानता हूँ कि एक mewat, पूरे mewat की आप बात करते हैं, छत्तीस बरादरियों की बात करते हैं, मुस्लिम बाहुल्य इलाका माना जाता है।
मैं तो चौबीस घंटे यहाँ हल्के में रहता हूँ।
तालीम के मामले में अगर बात की जाए तो mewat अभी भी शिक्षा के मामले में बहुत पीछे है। अगर दीनी तालीम की बात की जाए तो एक वक्त था कि mewat के अंदर हर घर में हाफिज़ कुरान मिला करते थे, लेकिन आज के दौर की पढ़ाई के बारे में बात की जाए उसमें भी फ़र्क पड़ा है, दीनी तालीम पर भी फ़र्क पड़ा है। इस मामले में काफ़ी आगे था। पुन्हाना की जनता को कॉलेज का इंतज़ार है, कॉलेज नहीं है। उपमंडल बनाने की बात की जा रही थी, पिनगवां को तहसील बनाने की मांग की जा रही थी। इन सब चीज़ों पर कितना काम कर पाए, आपकी तरफ से क्या कुछ कोशिशें की गई और अगर कोशिशें की गई तो क्यों परवान नहीं चढ़ पाई?
देखिए, जहाँ तक तालीम की बात है, ये सही बात है।
जी।
जिला mewat को जो है बैकवर्ड क्लास के एतबार से जाना जाता है और जब जब भी सेशन haryana सरकार का आया और हमने बराबर उसको ज्वाइन किया, अटेंड किया और हमने अपनी mewat की समस्या को और ख़ास तौर से पुन्हाने की हल्का को, और चाहे बेशक आप रिकॉर्ड निकलवा के देख लें, हमने बराबर जो है कोई सेशन ऐसा नहीं था हमने शिक्षा के बारे में कॉलेज के लिए ना कहा हो, लड़कियों के कॉम्बिनेशन कॉलेज के लिए ना कहा हो, या स्कूलों के लिए ना कहा हो।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
हम तो चिल्ला चिल्ला के मर गए, हमने दुनिया भर के टीचर जो हमारे यहाँ नहीं है उनके लिए हमेशा अपना सवाल रखा।
हम्म। हम्म।
और जहां तक उप तहसील की बात है, हमने पिनंगवा को उप तहसील बनाने के लिए बराबर जो है हमने विधानसभा में अपनी आ, मांग उठाई और पिनंगवा को जो है वो ब्लॉक का लेवल दर्जा दिलाने की भी हमने मांग उठाई। और ये सही बात है कि पुन्हाने में उपमंडल का जहां तक ताल्लुक है इसकी बेहद जरूरत है और इस सरकार को बढ़ाना चाहिए था।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन हम तो इस गूंगी बहरी सरकार के कहानी तो खोलने का काम कर सकते थे, बल्कि आपने देखा होगा पीछे कांग्रेस
लेकिन लेकिन इलियास साहब, सरकार कहती है कि mewat के लिए बहुत कुछ किया है। आफ्ताब अहमद मंत्री हैं सरकार में, वो कहते हैं कि उन्होंने पूरे mewat सिर्फ नूह नहीं बल्कि पूरे mewat की वो बात करते हैं कि mewat के लिए बहुत कुछ उनकी सरकार कर रही है। सरकार भी यही कहती है, शिक्षा के क्षेत्र में भी सरकार नंबर वन होने की बात कहती है कि उन्होंने शिक्षा के मामले में कहीं भेदभाव नहीं किया, चाहे वो mewat हो चाहे कोई भी इलाके हो।
शिक्षा के एतबार से तो पहले मैं आफ्ताब जी भाई से भी यही कहना चाहता हूं कि पहले तो वो ये देखे पहले ही जो स्टाफ था mewat में, मंत्री जी आज तक स्टाफ की पूर्ति नहीं कर पाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे यहां सत्तर अस्सी फीसदी यहां स्कूलों में स्टाफ नहीं है और हमने बराबर उसकी मांग करते रहे।
हम्म। हम्म।
और जहां तक रोजगार की बात है, ये साबित हो गया। पीछे अभी ड्राइवरों की एक भर्ती हुई थी और हजार से ऊपर बच्चे उसमें शायद तेरह सौ या सोलह सौ बच्चों का उसमें भर्ती किया था haryana सरकार ने।
हम्म। जी। हम्म।
सिर्फ छह बच्चे mewat के आए थे तीनों हलकों से, बल्कि हतीन भी उसमें शामिल है।
हम्म।
तो अब बड़े अफसोस की बात है, कैबिनेट मिनिस्टर जो परिवहन मंत्री है उसके डिपार्टमेंट में भर्ती हो और mewat से सिर्फ चार हलकों से छह बच्चे आए।
जी। हम्म। हम्म।
तो अब ये आफ्ताब जी खुद अपने गिरवान में झांक के देख ले उन्होंने क्या रोजगार दिलाया।
जी। जी। जी।
शिक्षा के एतबार से अब वो मीठी गोली दे के गए हैं, चलो अच्छी बात है, वो अगर देर आए दुरुस्त आए, अगर उन्होंने कॉलेज का ऐलान मुख्यमंत्री ने किया है तो चलो हम मानते हैं, हम चलो हम तो शुक्रिया अदा करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अफसोस ये कि ये भी एक दिखावा है, ये भी सिर्फ लोगों को एक बेवकूफ बनाने वाली बात है।
चलिए। चलिए।
और इंशाअल्लाह ताला आगे चलकर हमें पूरे प्रदेश में जो आज हमारी पार्टी की जन जन की आवाज है और आदरणीय चौटाला साहब को जिस तरह नरेंद्र मोदी को देश ने प्राइम मिनिस्टर बनाया था, बीजेपी को वोट नहीं मिला था देश में, उसी तरह पर आगे चलकर haryana प्रदेश में ये चूंकि मुख्यमंत्री के लोग देख, की तरफ देखेंगे और जब मुख्यमंत्री की तरफ देखेंगे इंशाअल्लाह ताला नंबर एक पे आ।
हम्म। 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 चलिए। अब आ, बिल्कुल आ, सरकार का आपका आ, आ, जिस तरह से आप लोगों का दावा है कि सरकार बनेगी वो अलग बात है, लेकिन हम mewat को haryana का सबसे पिछड़ा इलाका माना जाता है उस पर नज़र डाल लेते हैं। विधायक जी, आप भी देखिए कि किस तरह की समस्याएं यहाँ पर हैं। आपको बता दें कि वहीं इस इलाके की अगर बात की जाए तो mewat को haryana का सबसे पिछड़ा इलाका माना जाता है। वहीं इसके बीच पुन्हाना को mewat का सबसे पिछड़ा विधानसभा क्षेत्र माना जाता है। पुन्हाना में क्या है समस्याएं, किस तरह की समस्याएं यहाँ पर लोगों को दिक्कतें आती हैं, किस तरह की समस्याओं से सामना करना पड़ता है, उस पर एक नज़र डाल लेते हैं। उसके बाद एक एक समस्या पर विधायक जी से चर्चा करेंगे।
प्रदेश के जिलों में mewat को विकास के मामले में सबसे पिछड़ा माना जाता है और पुन्हाना को mewat जिले का सबसे पिछड़ा विधानसभा क्षेत्र। जी हां, विकास के मामले में हमेशा ही पिछड़ा रहा पुन्हाना आज भी विकास के मामले में पिछड़ा हुआ है। बात चाहे शिक्षा की हो, स्वास्थ्य की हो, सुरक्षा की हो या फिर सफाई की, हर क्षेत्र में पुन्हाना खुद को काफी पीछे पाता है। यहाँ के सामान्य अस्पताल में डॉक्टरों और दवाओं की भारी कमी है। दूसरी तरफ पिनगवां में भी सीएससी का काम पिछले तीन साल से अधर में लटका हुआ है। यहाँ कोई सरकारी कॉलेज भी नहीं है, जिसके चलते शिक्षा के मामले में भी पुन्हाना पिछड़ गया है। यहाँ एक अल्पसंख्यक विश्वविद्यालय की भी मांग लगातार उठ रही है। इसके साथ ही पुन्हाना की जनता की कुछ और मांगों पर भी ध्यान नहीं दिया जा रहा है। यहाँ की जनता पुन्हाना को उपमंडल का दर्जा देने की मांग कर रही है, तो पिनगवां को भी तहसील का दर्जा देने की मांग की जा रही है। पुन्हाना में आज तक किसी भी पार्क का निर्माण भी नहीं हो पाया। वहीं दूसरी तरफ अगर खेल स्टेडियम की बात की जाए तो खेल स्टेडियम उद्घाटन से पहले ही खंडहर में तब्दील हो चुका है। यहां अभी तक ना कोच की नियुक्ति हुई है, ना ही अन्य स्टाफ की। परिवहन के साधनों की दृष्टि से पुन्हाना प्रदेश के अन्य हिस्सों से लगभग कटा हुआ है। यहां से दिल्ली और chandigarh के लिए सीधी परिवहन सेवा का अभाव है। युवाओं के लिए रोजगार के क्षेत्र में भी पुन्हाना पिछड़ा हुआ है। यहां किसी तरह का कोई उद्योग स्थापित नहीं किया जा सका है। पुन्हाना की समस्याएं महज यहीं नहीं ठहरती हैं। बिजली, पानी जैसी मूलभूत सुविधाओं की भी यहां बेहद कमी है। वहीं सड़कों की हालत भी खस्ता बनी हुई है। इसके साथ ही सफाई और सीवर व्यवस्था की हालत भी लगातार बदतर बनी हुई है। इतनी सारी समस्याओं के बाद ये अंदाजा लगाना बेहद सहज है कि पुन्हाना में विकास के हालात आखिरकार कैसे होंगे। janta tv के लिए पुन्हाना से कासिम खान की रिपोर्ट।
तो ये समस्याएं थी पुन्हाना की और बहुत ज़्यादा समस्याएं अगर बात की जाए तो हर विधानसभा क्षेत्र में नजर आती हैं, लेकिन mewat की इसलिए बात करते हैं खास क्योंकि जो भी पार्टी होती है वो mewat पर खास ध्यान देने की बात करती है। विधायक मोहम्मद इलियास साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं। विधायक साहब, हम बात करते हैं खेलों से। haryana के खिलाड़ी आज देश भर में, दुनिया भर में नाम रोशन कर रहे हैं, लेकिन mewat के खिलाड़ी उसमें थोड़े पीछे रह जाते हैं। अगर बात की जाए तो स्टेडियम का भी यहाँ पर निर्माण हुआ, लेकिन उस स्टेडियम की अगर बात की जाए तो खस्ता हालत है, कोच तक की नियुक्ति नहीं हुई, तो खिलाड़ी वहां से कैसे आएंगे? इसके लिए आपकी तरफ से क्या कोशिशें की गई कि आ, कम से कम खिलाड़ियों के लिए तो कुछ सुविधाएं मिल पाती हैं जो mewat से खिलाड़ी होते हैं? हम इलियास साहब, इस सवाल का मैं जवाब लूंगा। एक दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, शफाक शफाक जी, अपना सवाल पूछे विधायक जी से। शफाक जी।
हाँ जी सर।
जी, अपना सवाल पूछे, क्या पूछना चाहते हैं आप इलियास साहब से?
हाँ जी, कराइए।
हमारे
हाँ, आप जुड़ चुके हैं, अपना अपनी बात रखिए, क्या कहना चाहते हैं?
बात क्या कहना चाहते हैं, हमारे यहाँ से जो लियाज खान के लिए टिकट दिया है और यहाँ से ठीक किया है इन्होंने पार्टी ने, मैं तो यही कहता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ठीक से मरते ने ठीक किया इसको सबसे ज़्यादा इंसल्ट।
चलिए। जी बेहद शुक्रिया आप हमारे साथ जुड़े। एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए मनीष जी। मनीष जी, आप भी अपना सवाल पूछिए।
विधायक है इस समय, उन्होंने अपनी विधानसभा के लिए बहुत अच्छा काम किया है।
हम्म।
हमें उम्मीद है कि आने वाले समय में भी उनको ही जनता विधायक चुन के भेजेगी।
चलिए, बेहद शुक्रिया। तौफीक हमारे एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं। तौफीक जी, अपना सवाल पूछिए, क्या सवाल है आपका विधायक जी से?
सर मेरा ये सवाल है, पुन्हाना में कोई कॉलेज नहीं, कोई बस स्टैंड नहीं, कोई पब्लिक प्लेस जैसी सार्वजनिक चीज नहीं यहाँ पर।
हम्म।
इन चीजों के लिए अपने विधायक रहते हुए कितनी कोशिश की आज तक?
चलिए जवाब लेते हैं विधायक जी। तारीफ भी होती है, सवाल भी उठते हैं। तौफीक एक दर्शक थे हमारे, वो सवाल कर रहे हैं कि बस कॉलेज नहीं, बस स्टैंड की सुविधा नहीं, अपनी तरफ से आपने किस तरह की कोशिशें की?
देखिए, मैंने पहले भी किया, क्या बताया था, जब हरियाणा सरकार का सेशन जब भी आया, हमने उसको बाकायदा कंटिन्यू अटेंड किया।
हम्म। जी।
और हमने चाहे वो बस स्टैंड की बात थी और चाहे उपमंडल की बात थी अपने पुनाने की, चाहे उप तहसील की बात थी, चाहे ब्लॉक की बात थी, चाहे बिजली की बात थी, चाहे पानी की बात थी, चाहे खराब रोडों की बात थी, चाहे विकास की बात थी, हमने बराबर जो है विधानसभा में उनको ये बहरी गूँगी सरकार के कान खोलने का काम किया।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अफसोस की बात तो ये कि हम तो अपोजिशन में, चलो हम तो अपोजिशन में हैं, हम तो अपोजिशन में थे, लेकिन आपने ये भी देखा होगा इनके ही लोग जो है कांग्रेस के लोगों ने विधानसभा में कहा और विधानसभा से बाहर भी ये कहा कि हमारे साथ जो है हरियाणा सरकार आदरणीय hooda जी हमारे साथ भेदभाव कर रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
आप इस बात से अंदाजा लीजिए, जब कांग्रेस के असेंबली मेंबरों के साथ भेदभाव हो रहा था तो फिर हमारी बात को किसने पूछना था?
हम्म। हम्म।
और फिर हमारी पार्टी ने चाहे प्रदेश की किसी भी तरह की कोई समस्या थी, पानी की थी, बिजली की थी, बीपीएल कार्ड की थी और रोजगार की थी, बस स्टैंड की थी, चाहे सड़कों के विकास की थी, आदरणीय चौटाला साहब ने, हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी ने, उनके निर्देश पर 10 साल तक बराबर अगर किसी ने हरियाणा सरकार के कान खोलने की अगर जरूरत की और सही मायने में इनकी विफलताओं को अगर लोगों के सामने पहुंचाने का काम किया और इनके जो कारने में जो इनके घोटाले थे उनको उजागर करने का किसी ने काम किया, इनका भेदभाव का अगर किसी ने कोई उजागर करने का काम किया तो वो इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी थी, जिसमें मैंने भी
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। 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 जी। चल चल जी। एक जी। एक एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, बिल्कुल बात जारी रखेंगे। कपिल जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। कपिल जी, अपना सवाल पूछे विधायक जी से।
सर मैं विधायक जी से तो कोई सवाल क्या पूछूँगा।
काम किया था।
विधायक जी विपक्ष में रहते हुए भी इलाके के विकास के बारे में ही सोचते हैं
बराबर जो है विधानसभा में भी और
हम्म।
और आगामी चुनावों में भी हम इन्हीं से उम्मीद लगाते हुए इन्हीं को समर्थन कर, करेंगे।
हम्म।
इन्होंने हर समय अमन पसंद में क्षेत्र की विकास की विकास की बात रखी है हर समय।
हाँ विधायक जी, तारीफ है कि विपक्ष में रहते हुए भी आपने ऐसे क्या काम करा दिए कि क्षेत्र की जनता आपसे खुश है और चाहती है कि आप दोबारा चुनकर आइए और अपनी सरकार, अब जब आप अपनी सरकार बनाएंगे, अपनी सरकार में आएंगे तो फिर बहुत ज़्यादा कर पाएंगे।
जी।
ऐसा क्या कुछ खास आपने किया कि आ, लोग इतनी तारीफ आपकी कर रहे हैं?
देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष चौधरी ओम प्रकाश जी, वो भी जब पोजीशन में एज ए मुख्यमंत्री थे उस वक्त भी वो 24 घंटे में से 20 घंटे जनता की सेवा में समर्पित होते थे और उन्हीं के निर्देशों पर हम जब पोजीशन में थे तब भी हमने यही काम किया।
हम्म। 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 हम्म।
आज भी हमने बराबर जो हमारे लोग हमारे पास समस्या लेके आते हैं, हमारा काम है प्रशासन की आंख खोलना एज ए अपोजिशन के मेंबर।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने बराबर डीसी पे बराबर हम जाते रहे, कमिश्नर पर हम बराबर जाते रहे, एसपी पे हम बराबर जाते रहे। जो लोग जो जिस तरीके से दूसरे कांग्रेस के लोगों ने यहाँ हमारे लोगों पे या छत्तीस बिरादरी के लोगों पे जो गलत काम करने का, जो उनको तबाह और परेशान करने का काम किया, हमने बराबर जो है वो प्रदर्शन के जरिए हमने बाकायदा एसपी डीसी के पास जा, जाकर लोगों की समस्याओं का समाधान करने की हमने पूरी कोशिश की।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसा कि मैंने आपसे कहा था, हरियाणा प्रदेश लेवल पर हमारी इंडियन नेशनल लोकदल भी एक ऐसी पार्टी थी जिन्होंने हरियाणा सरकार की विफलताओं को जनता के सामने उजागर किया।
हम्म। चलिए, हम बात कर रहे थे खेल स्टेडियम की कि वो खेल स्टेडियम बन तो गया लेकिन उद्घाटन से पहले ही खंडर में तब्दील हो गया है।
बराबर करती रही, दस साल तक बराबर करती रही।
कोच नहीं है, ग्राउंड मैन नहीं है, तो खिलाड़ी कहां से आएंगे? हरियाणा के खिलाड़ी जहां एक तरफ दुनिया भर में देश का नाम रोशन कर रहे हैं, प्रदेश का नाम रोशन कर रहे हैं, mewat से भी ऐसे खिलाड़ी निकलने चाहिए थे जो प्रदेश का और देश का नाम रोशन करते। उन खिलाड़ियों के लिए आपने क्या कुछ किया? यहाँ तो आप कुछ कर पाते कि स्टेडियम जो बन चुका है वो खंडर में तब्दील ना हो पाए।
दरअसल जहां तक खेलों का संबंध है, सच्ची बात यह, जब आदरणीय चौटाला साहब इस प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, उन्होंने बाकायदा शुरू में एक खेल नीति बनाई थी और उन्होंने बाकायदा जो इनामात रखी थी, जो यहाँ तक बात थी कि जो पॉलिसी बनाई थी कि भाई जो स्वर्ण पदक लाएगा उसे एक करोड़ रुपये दिया जाएगा, जो कांस्य पदक लाएगा उसे पचास लाख रुपए दिए जाएंगे और जो सिल्वर पदक लाएगा उसे शायद पच्चीस लाख रुपए दिए।
हम्म। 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 हम्म।
यानी सबसे पहले अगर खेलों का भी श्रेय अगर जाता है तो वो हमारी सरकार को और आदरणीय चौटाला साहब को जाता है।
हम्म। लेकिन ये सरकार, hooda सरकार, हरियाणा के वजीर आला वो भी कहते हैं कि हमने खेलों के लिए बहुत कुछ किया है।
इससे पहले कांग्रेस की सरकार यहाँ बराबर तीस चालीस साल तक यहाँ,
आप कोशिश करते, अगर नहीं सरकार करवा रही थी तो आप कहते कि देखिए जी हम तो कोशिश कर रहे हैं कि mewat के जो खिलाड़ी हैं वो भी आगे निकलें। उस पर आपने क्या कुछ किया? जो स्टेडियम बन चुके हैं कम से कम वो तो सही तरीके से नजर आते हैं।
ये स्टेडियम तो हमारे mewat के जब बनाते आ, मुझे आ, आ, मैं कहता हूँ मैं हमारे एक छाईसा गांव है, वहाँ हमारी लड़की है, शायद उसका नाम अनीसा है, और वो दो तीन मर्तबा जो है वो गोल्ड मेडल ला चुकी।
हम्म। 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 हम्म।
इसी तरीके के हमारे यहाँ mewat में एक रिठोड़ा गांव हमारे mewat में जो है सोना हल्के में स्थित है, वो भी कई मर्तबा जो है वो सिल्वर मेडल और गोल्ड मेडल लाई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने उसकी बात विधानसभा में रखी कि जाकि बाकी प्रदेशों के जो हमारे प्रदेश के बच्चे मेडल ला रहे, अच्छी बात है, हमारा प्रदेश का नाम ऊंचा किया।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन बड़े अफसोस की बात यह है कि mewat के दो बच्चियों ने और एक शायद हमारा गांव है शायद सोना के पास, आ, उसका गांव आटा बारोटा है, वो भी बच्चा हमारा मेडल लाया था, हमारा हिंदू भाई का बच्चा था।
हम्म। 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 हम्म।
समाज में इस बात से कोई संबंध नहीं कि वो कौन मुसलमान का है, हिंदू का है, सिख का है।
हम्म।
हमारे हिंदुस्तानी है, हमारे प्रदेश के हैं, हमारे सबके बच्चे हैं।
हम्म।
तीन मेडल बच्चे हमारे लाए, हमने उसको विधानसभा में उठाया।
हम्म। हम्म।
बड़े अफसोस की बात है कि जो लोग सिर्फ इन्होंने जब आदरणीय मुख्यमंत्री जी यहाँ मेरे ख्याल है पंद्रह पिछले पंद्रह अगस्त पे या छब्बीस जनवरी पाए थे, एक बच्चे ने यहाँ वो, वो, वो उसके अपने जिले से संबंधित था, उसने सिर्फ योगा का आसन किया था।
हम्म। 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 हम्म।
ये अलग बात है, वो बदकिस्मती से एक्सीडेंट हो गया बेचारा, उसके हाथ पैर टूट गए थे, उस, उसके लिए हमने भी अफसोस किया।
हम्म। हम्म।
सिर्फ योगा के आसन करने पे उसे नौकरी दे दी गई।
हम्म।
और ये mewat से बच्चे संबंधित ये बच्चे जो मेडल ला चुके हैं, हम चिल्ला चिल्ला के थक गए।
हम्म।
हमने हाउस में, हमने विधानसभा में कहा, लेकिन हमारी आज तक किसी ने नहीं सुनी।
हम्म।
और आइंदा हमें पूरी आशा है दो महीने के बाद इंशाअल्लाह हमारी इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी की सरकार आएगी, आदरणीय चौटाला साहब मुख्यमंत्री होंगे, जहां पूरे प्रदेश को सम्मान दिया जाएगा, जहां पूरे प्रदेश को विकास दिया जाएगा, जहां पूरे प्रदेश को रोजगार दिया जाएगा, जहां पूरे प्रदेश को शांति दी जाएगी और कर्मचारियों की समस्या को समाधान किया जाएगा।
हम्म। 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 जी। हम्म।
मैं समझता हूं आदरणीय चौटाला साहब ने mewat को हमेशा अग्रणीय रखा है।
चलिए आप स्वास्थ्य सेवाओं की बात करते हैं, विधायक जी, स्वास्थ्य सेवाओं की बात करते हैं, बहुत ज़रूरी होती है इंसान की ज़िंदगी में उसको ठीक तरीके से इलाज मिल जाए और अस्पतालों में सही सुविधा मिल जाए, लेकिन mewat में स्वास्थ्य सेवाओं की भी बहुत कमी है।
और जैसा कि हमारी सैकड़ों सालों की एक मांग थी जिला बनाने की,
पुन्हाना की अगर बात करते हो तो यहाँ पे भी कमी है और जिस तरह से सीएचसी का आ, काम चल रहा था वो भी नहीं हो पाया है कि रहमान जो मौज उस टाइम तत्कालीन मंत्री थे उनकी तरफ से ही फटकार लगाई गई थी, अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री थे, लेकिन उसके बाद भी कुछ नहीं हो पाया। आपने उसके लिए क्या कुछ कोशिशें की?
ऐसा ही मैं बार बार आपसे अनुरोध कर चुका हूं, कह चुका हूं, हमने बराबर चाहे विधानसभा की बात रही हो, चाहे हमने विधानसभा से बाहर चाहे वो शिक्षा डिपार्टमेंट विभाग की बात हो, चाहे स्वास्थ्य विभाग की बात हो, चाहे नहरी पानी की समस्या इरिगेशन डिपार्टमेंट की हो, किसी भी विभाग की बात रही हो, हमने बराबर अपने हलके का नहीं बल्कि mewat लेवल पर हमने बाकायदा अपने इन बहरी गूँगी सरकार के काल खोलने का काम किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अब जहाँ तक जैसे इसने ये कॉलेज का जो यहाँ कॉलेज का अनाउंसमेंट किया है ना जी, तो हमारे यहाँ एक पहले जो है जो आदमी बहुत पुराना, आज भी वही है, कोई आदमी जब बीमार हो जाता है और वो जब बहुत ज्यादा बीमार हो जाता है तो गांव के लोग, मोहल्ले के लोग, कस्बे के लोग उसको देखने जाते और जब देखते वहां देखते हैं तो जब बहुत ज्यादा नाजुक हालत होती है तो मेरा हमारे यहाँ देहात में कहते हैं इसे घुंघरू, ये जो नरखड़ा है ना नरखड़ा, इसे घुंघरू के नाम से जाना जाता है।
हम्म। जी। हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो जब वो ज्यादा करीब मौत के करीब हो जाता है तो हमारे यहाँ धार्मिक एतबार से, हदीस के एतबार से एक सदका माना, सदका होता है और सदका जो है वो बकरे का किया जाता है और जब वो बकरे का सदका किया जाता है तो उसमें हमारा धार्मिक एतबार से ये मानना है या तो बेचारा वो ठीक हो जाता है और नहीं अक्सर उसमें से निन्यानवे परसेंट परसेंट ऊपर जाते हैं, बेचारा वो अल्लाह के यहाँ या भगवान का प्यारा हो जाता है।
हम्म। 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 जी। हम्म। जी। हम्म।
तो आज हरियाणा सरकार की तो ये पोजीशन है कि ये तो सदका कर रही है, अब ये कॉलेज दिया ये भी इनका सदका है, और अब ये उद्घाटन जो कर रही है इनका सदका है, लेकिन इस सदके से भी ये बचेगी नहीं।
हम्म। हम्म। चलिए सदका कर रही है, अब वो सदका काम आएगा नहीं आएगा वो आ, देखा जाएगा। एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए आपके लिए सवाल लेकर।
अब तो ये जाने वाले हैं, अब ये कितना भी सदका कर ले कुछ नहीं होने वाला।
सुनील जी अपना सवाल पूछिए विधायक जी से। सुनील जी। हम्म। सुनील जी आप जुड़ चुके हैं, अपना विधायक जी से सवाल पूछिए। सुनील जी आप सुन पा रहे हैं? सुनील जी लगता है संपर्क टूट गया। तो सदके की बात आप कर रहे थे कि जिस तरह से कोई कह रहा है कि डूबती, एक और दर्शक हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अमर जी अपना सवाल पूछिए। अमर जी।
हाँ जी हेलो अमर जी।
जी जी
हेलो।
हाँ आप जुड़ चुके हैं, अपना सवाल पूछिए।
हाँ जी मैं ये पूछना चाहता हूँ जी मोहम्मद जी से कि हरियाणा के अंदर चौदह हजार गेस्ट टीचर लगे हुए हैं।
हम्म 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 हम्म
है जी तो इनकी विपक्ष में होते हुए आज तक चौटाला साहब ने है ना अपने एजेंडे में क्यों शामिल नहीं किया है, मैं ये पूछना चाहता हूँ।
जी आ, सवाल दोबारा दोहराएंगे आप?
हाँ जी मैं दोबारा दोहराना चाहता हूँ कि हरियाणा के अंदर जो गेस्ट टीचर हैं उनके लिए पार्टी ने अभी तक कोई स्थिति स्पष्ट नहीं की है, जबकि जो जो बीजेपी है उन्होंने कह दिया है कि तुरंत हम अपने एजेंडे में शामिल करेंगे, तो इन लोगों ने क्यों नहीं किया अभी तक?
जी जी जी। हम्म। चलिए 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 अहम सवाल है। जी विधायक जी क्या जवाब है आपका?
देखिए, जहाँ तक गेस्ट टीचरों की बात है, हमारी पार्टी, हमारे नेता हमेशा इनके पक्ष में रहे हैं और आज भी पक्ष में।
हम्म। हम्म।
और आपको याद होगा जब कर्मचारी, जब हरियाणा प्रदेश के कर्मचारी जो है ये बाकायदा इन्होंने विधानसभा का घेराव की बात की थी, तो उस वक्त सेशन चल रहा था, तो फौरन सेशन से जब हमारे कर्मचारी वहां chandigarh में panchkula पहुंचे तो हमारे हमारी पार्टी के अध्यक्ष माननीय श्री अशोक अरोड़ा जी और हमारे खेल रतन हिंदुस्तान के करोड़ों युवाओं के धड़कन चौधरी अभय सिंह जी, वहाँ बाकायदा मौके पे गए और बाकायदा सभी कर्मचारियों को, चाहे उसमें गेस्ट टीचर भी थे और बाकी लोग भी थे जो उनकी समस्याएँ थी कर्मचारियों की, और उनको बाकायदा अनाउंस किया था कि अगर हमारी सरकार आई तो हम आपकी बाकायदा सारी समस्याओं का समाधान करेंगे और हम आपके साथ हैं।
हम्म। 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 चलिए, एक और दर्शक हमारे साथ जुड़े हुए रुस्तम जी, अपना सवाल पूछे विधायक जी से।
तो हाँ जी।
रुस्तम जी जी।
हेलो।
आप जुड़ चुके जी, आप अपना सवाल पूछिए।
हाँ बात
सुन रहे हैं आपकी बात, सुन रहे हैं इलियास साहब, अपनी बात पूछिए उनसे, क्या कहना चाहते हैं आप?
हम उनसे ये कहा था हमारे बिछोर के पास एक नंगला है नवलगढ़।
जी।
नवलगढ़ है एक नंगला बिछोर के पास। हेलो।
जी जी।
कौन? हाँ रुस्तम खान पुरान। हेलो।
हाँ।
हाँ जी मुझे सवाल पूछना है रियाज जी से।
पूछिए।
यह सवाल ये है कि हमारा गाँव है बिछोर के पास एक नवलगढ़ गाँव है छोटा सा।
हम्म। गाँव का एक बार और नाम बताइए।
हाँ,
अपनी बात रखिए, आप क्या कहना चाहते हैं? जी। रुस्तम जी। चलिए, बेहद शुक्रिया, बात पूरी नहीं कर पाए। एक और दर्शक सुनील जी हमारे साथ जुड़ गए। सुनील जी, अपनी, आप अपना सवाल पूछिए।
हेलो।
जी सुनील जी।
विधायक जी नमस्कार।
नमस्कार जी।
हाँ विधायक जी नमस्कार।
हाँ सुन लिया आप। जी, जवाब दे दिया। जी।
हाँ मैं पुनाना से बोल रहा हूँ सर।
हम्म।
हाँ, मैं विधायक जी से ये कहना चाहता हूँ कि इस बार तो लगता है कि hooda जी की सरकार तो जाएगी
हम्म।
और इनेलो की सरकार की संभावना है तो रोज़गार के क्षेत्र में विधायक साहब का क्या योगदान रहेगा इस क्षेत्र के लिए?
हम्म। जी विधायक साहब।
सुनील जी, मैं रोजगार के संबंध में मैंने पहले भी बताया था और जैसा कि आपने इंडियन कहा कि इंडियन नेशनल लोकदल की सरकार आएगी, हमें भी पूर्ण विश्वास है कि आने वाला समय इंडियन नेशनल लोकदल का होगा, हमारी सरकार बनेगी और चौटाला साहब, आदरणीय चौटाला साहब उसके मुख्यमंत्री होंगे। तो जिस तरीके से हमने पहले हमारे माननीय चौटाला साहब ने जहाँ पूरे प्रदेश को रोजगार दिया था, उसमें फिरोजपुर झिरके से मैं उस वक्त विधायक था, वो भी अछूता नहीं रहा था। और आने वाले समय में हमारी भरपूर कोशिश होगी कि mewat के जितने भी बच्चे, चाहे वो ग्रेजुएट है, चाहे वो पोस्ट ग्रेजुएट है या प्लस टू है, हम ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार दिला पाए, ये हमारी पूरी भरपूर प्रयास रहेगा हमारा।
हम्म। चलिए, एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, सलील कुमार जी, आप भी अपना सवाल पूछे सलील जी।
हाँ जी।
जी।
आप अपना सवाल पूछिए, टेलीविजन की आवाज मत सुने, अपना सवाल पूछिए आप।
हाँ जी सर जी, मैं सवाल पूछना चाहता हूँ कि ये यहाँ mewat में सबसे ज़्यादा गेस्ट टीचर लगे हुए हैं, इनके बारे में एमएलए साहब का क्या विचार है?
हम्म।
क्या इनकी सरकार आएगी तो इनको नियमित किया जाएगा या नहीं किया जाएगा?
चलिए विधायक जी, आ, पहले भी इसी तरह का सवाल आया था, एक बार फिर से इस तरह का सवाल, क्या जवाब देंगे इनको भी आप? हम्म।
नहीं, मैंने तो पहले भी ये कहा था, ये गेस्ट टीचरों की नहीं, गेस्ट टीचरों के पक्ष में हम आज भी हैं।
हम्म।
हमारे आदरणीय चौटाला साहब हमारे जो मुख्यमंत्री रहे हैं और आगे मुख्यमंत्री जो बनेंगे हरियाणा प्रदेश की जनता के आशीर्वाद से, तो हम आज भी पक्ष में हैं और आगे भी पक्ष में रहेंगे, चाहे वो गेस्ट टीचरों की बात हो और चाहे हमारे दूसरे पर हरियाणा प्रदेश के जितने मुलाजमीन हैं, चाहे वो हरियाणा पुलिस के हों और चाहे किसी भी महकमे के हमारे कर्मचारी अधिकारी हों।
हम्म। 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 हम्म।
आदरणीय चौटाला साहब ने, जैसे मैंने कहा था, जो उस वक्त सेशन चल रहा था, तो हमारे माननीय चौधरी अभय सिंह चौटाला जी ने बाकायदा हमारे पार्टी अध्यक्ष माननीय अध्यक्ष श्री अशोक अरोड़ा जी ने बाकायदा वहां जाकर स्टेज लगाकर स्टेज पर जाकर यह कहा था कि अगर हमारी सरकार आप लोगों ने बनाई, अगर हमारी सरकार बनी तो हम अवश्य तौर पर जो है वो हम आ, सभी सभी विभाग के कर्मचारियों की आ, हम पूर्णतया जो है आ, वो पक्ष में होंगे और उस समस्या को समस्याओं का हल करने के लिए।
हम्म। हम्म। चलिए चलिए एक एक और एक और सवाल ले लेते हैं। रुस्तम जी हमारे साथ जुड़ गए। रुस्तम जी अपना सवाल पूछिए। लगता है संपर्क टूट गया है, लेकिन लगातार इस तरह के सवाल आ रहे थे क्योंकि बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना आज नौजवान भी कर रहे हैं विधायक जी, और क्योंकि रोजगार की समस्या रहती है, अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या रहती है, आपकी सरकार से उम्मीदें लगाई जा रही हैं कि अगर आपकी सरकार आती है तो शायद कुछ कर पाएं। रुस्तम हमारे एक और दर्शक जुड़ गए। रुस्तम जी अपना सवाल पूछिए। रुस्तम जी आप जुड़ चुके हैं, अपना सवाल पूछिए।
हाँ सर, मैं तो कह ही रहा हूँ।
हाँ कहिए।
जी। विधायक जी, सवाल ये है कि हमारा एक गांव है पिछोर के पास नवलगढ़, वहाँ पे पानी की बहुत सारी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है, तो उस चीज के इसमें क्या होगा जी हमारा?
जी। हम्म। चलिए, पानी की बहुत दिक्कत है, एक गांव है नवलगढ़, वहां पर विधायक जी।
असल में सही बात तो ये है जी, नवलगढ़ में तो जैसा रुस्तम जी बता रहे बिल्कुल होगी, और नवलगढ़ में ही नहीं बल्कि यहाँ पूरी mewat में, खासतौर से पुनाल हलके में, हमारे सारे हलके में ही समस्या बहुत ज़्यादा समस्या है।
हम्म। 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 हम्म।
और उसको भी हमने बराबर जो है पब्लिक हेल्थ के एक्शन के पास जाकर, एससी के पास जाकर, यहाँ तक कि चीफ इंजीनियर के पास जाकर, बड़े अफसोस की बात है, हम बराबर कहते रहे, यहाँ जो रेन्यूअल की स्कीम आदरणीय चौटाला साहब लाए थे, उसमें से जब मैं पहले पहले आपको बताया था दो सौ करोड़ रुपए हरियाणा प्रदेश, उसमें कांग्रेस की सरकार बनने के बाद इन्होंने काट दिए।
हम्म। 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 जी। हम्म।
और आपको एक ताज्जुब की बात बताऊं, हमने विधानसभा में भी उठाई और यहाँ बराबर आला अफसरों से हम बाकायदा जो है वो आग्रह करते रहे।
हम्म। हम्म।
यहाँ के जो एक्शन एक्सी है, चलो हमने ये कहा कि जब पूरे mewat के लिए ये स्कीम है तो यहाँ के एक्शन को और एससी को यहाँ पुन्हाना हेडक्वार्टर उनका बनाया जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब और उनका बाकायदा आज की तारीख में एक्शन पब्लिक हेल्थ जो है रेन्यूअल का स्कीम mewat की है, स्कीम mewat में चल रही है और बाला अफसर जो है वो palwal बैठते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बड़े अफसोस की बात है, हम पांच साल चिल्लाते रहे, क्योंकि अक्सर अगर अफसर अगर यहाँ अगर एससी नहीं बैठ सकता, अरे एसडीओ और एक्शन तो यहाँ बैठना ही चाहिए था।
हम्म। जी। हम्म।
जब आंखों आगे सामने लोग होंगे तो उसका कुछ ना कुछ वो काम करने की, समाधान करने की कोशिश करेगा।
जी। जी। हम्म। जी। विधायक जी, विधायक जी अगर mewat की बात की जाए, बहुत संक्षेप में, वक्त अब खत्म ही हो गया है इस प्रोग्राम का, बहुत संक्षेप में जानना चाहूँगा, बड़े दिग्गज नेता इस mewat की सरजमीन पर रहे हैं, आपके परिवार से, आपके वालिद साहब की बात करें या और दूसरे परिवारों की बात करें तो एक तरीके से आप ही लोगों का पूरे mewat में कभी किसी का दबदबा, कभी किसी का दबदबा रहा है।
तो आप इससे अंदाजा लगा लीजिए कि एक्शन बराबर जो है।
mewat आज तक पिछड़ा हुआ माना जाता है, क्या वजह मानते हैं आप? बहुत संक्षेप में जानना चाहूंगा, बहुत मुख्तसर में, कि क्या वजह मानते हैं आप, और अब अगर आपकी सरकार आती है तो आप किस तरीके से mewat के लिए वो सब कुछ कर पाएंगे जो आज से पहले किसी ने कुछ नहीं किया?
दरअसल ये बात आपकी सही है जी, mewat बहुत पिछड़ा एरिया है और ये भी सही बात है कि हमारे यहाँ सन सड़सठ से लेकर बराबर आज तक जो है, इससे पहले कैबिनेट मंत्री हुआ करते थे हमारे mewat के, बड़े बड़े डिपार्टमेंट उनके पास हुआ करते थे।
हम्म। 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 हम्म।
अफसोस की बात यह, mewat वालों ने तो उन्होंने अपना माना, लेकिन उन्होंने mewat के प्रति कभी ध्यान ही नहीं दिया।
हम्म। हम्म।
मैंने आपसे पहले भी अर्ज किया था, मरहूम चौधरी रहीम खान साहब सन सड़सठ में असेंबली में गए, उन्होंने बाकायदा शुरुआत की, जो अंधेरा था हर एतबार से जो अंधेरा था mewat में, उन्होंने शुरुआत की और आहिस्ता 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 हम जैसे जब लोगों को मौका दिया mewat में, नए लोगों को जब मौका mewat में मिला तो उन पुरानों ने तो कभी सोचा ही नहीं, बल्कि मैं यहां तक कह सकता हूं जो हमारे लगाए बच्चे आदरणीय चौटाला साहब ने लगाए थे, आज उनमें से एक्शन भी बन गए, एसडीओ भी बन गए, एससी तक वो बन गए हैं, इंस्पेक्टर तक वो बन गए हुए हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। चलिए जी।
अगर वो लोग आज चालीस साल पहले उन बच्चों को लगाते और ये mewat की तरफ ध्यान देते तो ये हमारे शासी शासक शासी लोगों का ये आ, वो रहा कमी रही है जो आज हमारी mewat इस स्टेज।
चलिए अब, अब, जी जी। हम्म। चलिए।